UAE Police ने जारी की चेतावनी, फर्जी प्रचारों से रहे सावधान। नमस्कार, मैं हूँ प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE Khabar. UAE Police ने चेतावनी जारी की है कि सभी नागरिक फर्जी प्रचार से सावधान रहें, जो नौकरी दिलाने का झूठा दावा करते हैं। दरअसल अजमान पुलिस ने विभाग में नौकरी की रिक्तियों के बारे में एक स्पष्टीकरण जारी किया है। प्राधिकरण के अनुसार सोशल मीडिया पर अफवाहें चल रही हैं, जिसमें दावा किया जा रहा है कि पुलिस सभी राष्ट्रीयताओं के लोगों के लिए रोजगार के अवसर खोल रही है। पुलिस ने पुष्टि की है कि ये अफवाहें झूठी हैं और ऐसी अफवाहें फैलाने के परिणामों के बारे में चेतावनी जारी करते हुए कहा कि वे स्थिति की बारीकी से निगरानी कर रहे हैं और गलत सूचना फैलाने वालों की तलाश कर रहे हैं। वहीं आरोपी के पकड़े जाने पर उसे सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी उसके ऊपर। वहीं पुलिस ने सभी नागरिकों से सजग और सावधान रहने के लिए अपील किया है। इसके साथ ही जनता से केवल आधिकारिक स्रोतों से ही समाचार प्राप्त करने के लिए कहा गया है, न कि सूचना के लिए अनौपचारिक सोशल मीडिया हैंडल पर भरोसा करने के लिए। वहीं आपको बता दें, इससे पहले ट्विटर और सोशल मीडिया पर एमिरेट्स पोस्ट ने निवासियों से सतर्क रहने और खुद को ऑनलाइन शॉपिंग घोटालों का शिकार होने से बचाने के लिए सावधानी बरतने की आग्रह की थी। उन्होंने कहा था कि हम केवल अपने अमीरात पोस्ट पंजीकृत खाते के माध्यम से ही एसएमएस भेजते हैं। अमीरात पोस्ट ने निवासियों से कहा कि वे ऐसे संदिग्धों में दिए गए लिंक पर लॉग इन ना करें। साथ ही उन्होंने एसएमएस की तस्वीर भी साझा की थी, जिसमें लिखा था कि गलत पता जानकारी के कारण आपका पैकेज वितरित नहीं किया गया था और पैकेज को गोदाम में वापस कर दिया गया था। कृपया अपना शिपिंग पता अपडेट करें और अपनी डिलीवरी फिर से शेड्यूल करें। जिसके बाद लिखा था कि आपके पार्सल में देरी हुई है, कृपया शिपिंग का भुगतान करने के लिए जल्द से जल्द पता अपडेट करें। लिंक पाने के लिए एक उत्तर दें। आपको बता दें कि यह एसएमएस दुबई में एक महिला को प्राप्त हुआ था। उन्होंने कुछ सामान ऑर्डर किया था, जिसके लेकर उन्हें एक एसएमएस प्राप्त हुआ। ऐसे में महिला को यकीन था कि यह सही मैसेज है, क्योंकि वो अपने पैकेज के शिपमेंट का इंतजार कर रही थी। महिला ने अपने साथ हुए फर्जीवाड़े के बारे में बात की और कहा कि मैंने अपना विवरण और यहां तक कि हमारे क्रेडिट कार्ड का ओटीपी भी दर्ज करवा दिया था, क्योंकि मुझे वास्तव में लगा कि उस पैकेज के लिए मैंने अपना विवरण और यहां तक कि हमारे क्रेडिट कार्ड का ओटीपी भी दर्ज करा दिया था, क्योंकि मुझे वास्तव में लगा कि यह उस पैकेज के लिए है जिसकी मैं उम्मीद कर रही थी। अगले दिन जब वह सोच रही थी कि पैकेज कहां तक पहुंचा है, तो उसने फॉलो अप के लिए एमिरेट्स पोस्ट को फ़ोन किया और तभी उसे पता चला कि वो ठगी का शिकार हो गई है। महिला ने बताया कि उन्होंने कहा कि मेरे नाम से कोई भी पार्सल पंजीकृत यानी कि रजिस्टर्ड नहीं था और उन्होंने मुझे बताया कि मैसेज जो मुझे मिला वो नकली है।
वहीं महिला ने तुरंत अपने पति को इसके बारे में जानकारी दी। फिर उन्होंने कार्ड को ब्लॉक करवाने के लिए बैंक को फ़ोन भी किया, लेकिन गनीमत रही कि कार्ड पर कोई भी संदिग्ध शुल्क जो है वो नहीं लगाया गया था। ऐसे में एमिरेट्स पोस्ट ने इससे सावधान रहने की चेतावनी दी और अपनी सोशल मीडिया से लोगों को यह जानकारी दी। तो आप भी ऐसे फर्जीवाड़े का शिकार न बने और सावधान रहे और बने रहिए ऐसी खबरों के लिए UAE Khabar पर।